एक क्वेशन करते हैं पास्कलो के उपर है पास्कलो वैसे कहता क्या था पास्कलो क्या था प्लस यह फोर्मूला क्या था देखो अगर आपने किसी कंटेनर के लिक्विट बढ़ा हुआ है एच्छाइट तक ठीक है और उसके सरफेस पर कितना प्रेशर है पीनो जो जारतर क्या होता है अब पी क्या था बेटा टोटल प्रेशर एट बॉटम पी आपका था नेट प्रेशर और नेट प्रेशर लिक्विड का भी आगया और एर का भी आगया कर अगर आप से कौश्चन एक्जाम यह पुछ ले कि बॉटम पर प्रेशर पताओ ढीन कुन लिक्विड लिक्विड कि वाज़से कितना प्रेशर आयगा इससोगर प्रेशर pit होते हैं मैटा इसको और पी क्या था पी अब्सल्यूट प्रैशर और पी नोट क्या था अट्मोस्परिक प्रैशर तो यानिकी कोई अगर आपसे कोशन यह पुछे की बॉटम पर ठीक ना प्रैशर ड्यू टू लिक्विड अट बोटम तो वो कितना लिखोगे इसके से आपने पीटा लिकवड ने कितना लगाया क्योंकि एटमोस्परिक प्रैशर तो पीटा पहली था हर जगा लिकुड की वैसे बिटा कितना फरकाया और टोटल प्रैशर पुछे वो आ जाएगा पीनोट प्लस रोजी अच यह थोड़ा से द्यान अपर एंसी क्यों में गड़ बड़ हो जाती है ठीक ना अब कोशन क्या है वोस्त देखो एक पतली सी पाइपली इसकी ठीकनेस को आप इगनोर कर सकते हैं मालो इतनी पतली है इस पाइप में लिकवड बरती है वोटर मालो कोई मालो ना है तो यह हाइट यहां तक आप लिकवड बरती है जितनी हाइट यहां था उतनी हाइट तक तो यह अगर आपका बॉटम है यह सरफेस है मालो आर्थ का इसके उपर आपने रखा हुआ है यह हाइट मालो बेटा आप अच्छ वन मालो चलो तो यह भी हाइट बेटा एच्छ वन ही होगी यह बता रख है उसने उसने यह हाइट बता दी बेटा आपको अच्छ यह बता रहे हैं क्या पूछ रहा है यह पॉइंट ए माल लो यह बी माल लो अच्छा यह यहां पर एक पॉइंट सी माल लेते हैं और यह पॉइंट बेटा आपका डी आगे आपने प्रैशर बताना है प्रैशर प्रैशर एड़ पॉइंट ए बी सी डी सोच ज़रा है सोच ज़रा है सबसे पहले असान पॉइंट पिक किया कर लिक्वड की डैंस्टी माल लो बिटा कितनी है रो है तो सबसे असान पॉइंट कौन सा लग रहा है कि रोव पॉइंट नहीं है वाई रोएगा फिर डी पॉइंट असान लग रहा है मेरे पॉइंट ओविस से क्यों सर इतनी हाइट है तो यह तो बॉटम के आसपसे मैंने कहा इसकी थिकनेस को माल लो इग्नोर कर सकते है तो डी पॉइंट पर प्रैशर कितना आएगा वेटा तो पी नोट प्लस रो जी एच बनाएगा ठीक अब बताओ जी पॉइंट पर कितना होगा पास कलो क्या कहता था अना यह अदूरी बात होगी ना सब हर जगह से होरिजोंटल प्लेइन में बिटा प्रैशर क्या होता था से होता हुए अगर होरिजंटल प्लेइन में प्रैशर से ना हो तो बेटा वोटर है जो वो फ्लो करने लग जाएगा हमारा वोटर रेस्ट पर समझे बात था तो सी और डी पर क्या रहेगा रेगा® तो पी सी पर वही आएगा dov पी डी पर आया था और वो आपको पता ही है पी नोट प्लस रो जी एक्च बाड़ अब बी पर पॉंच भी पर अच्छा पानी में डैस्ट में जाओगे तो प्रेशर बढ़ता है उपर आओगे तो प्रेशर कम होता है तो पी बी पॉंट पर प्रेशर कितना जाएगा अब ज्यान से देखना बोटम पर कितना था पी नोट प्लस रो जी एक्च वन था नहीं यहां पर तो उपर गये कितने उपर गये तो वह माइनस कर देंगे वह आजएगा रो जी इतने हाइड आप उपर चलेगे तो इतना प्रेशर कम हो जाएगा अब कुछ बच्चे यहां पर देंगे सर उपर लिक्वर्ड तो है नहीं बड़ पास कर ला क्यों चलोगे तो यहां पर प्रेशर आपको इतना मिलेगा ठी प्रूजी क्ली सोचो आप कहरें तो प्रेशर है ना सोच कर देखो जरा तो वी पॉइंट पर प्रेशर बेटा कितना जाएगा इसको थोड़ा सिंप्रीफाइब कर लो पी बी उक्वल टू पीनोट अच्छा रोजी हैच वन मैनस ठीक है जी अब एपॉइंट पर कितना होगा जो बी पर होगा होरिजॉन्टल लेवल में सेम होता है ठीक है पढ़ी है तो पी ए पर वही होगा जो पी वी पर होगा वो बड़े प्यार से लिख सकते हो ठीक है कोशन है आप थोड़ी देर सोचो और करो विजारो इसी के जैसा है कोशन है कि इसे में को लिकूड बढ़ दिया बढ़ाइस में कि से में तक बढ़ दिया कि यह एंगल आपको कि थर्टी डिग्री दे लिए ठीक है और जो यह दियूए यह मान लो आपको यह वाली यह यह है थ्री मिट्र यहाई से कहलो आप एच वन कहलो एच टू कहलो इस इस वाली को और यह बटा आपकी एच वन आपने इस पॉइंट पर इस पॉइंट पर प्रेश्र बताना है करें यह थ्री दी एंगल यह याओ निकाल काल है ना यह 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 वन है तो आपने यह पॉइंट पर प्रेस्र रिजह रड़ाना है और दॅ कि ढतुन की लोजी के लिए बेटा यहां पर निकाल सकते हो हां सिमेट्रिकल शेप यह भी कितनी है बेटा आपकी बेसिक मैठ लगेगा इससे ज्यादा कुछ नहीं लगेगा आपको जुरूरत किस चीज़ की है इसकी हाइट की ना बॉटम से कितना उपर है तो याने की यह सिमेट्रिकल शेप है तो इसको ऐसे मिला लो मां यह दिया भी हुए माल लो यह आपने यह निकाल दी अच्छा एंगल सिक्स्टी ले रो ना फिर सही काम बन जाएगा टोटल एंगल सिक्स्टी है तो हाफ हाफ कर दो बैटा थर्टी थर्टी आजाएगा दोनों साइड बस यह बता दो यह कितनी आए थाइटी यह वाली तो बैटा लिक्कोंसा लगा है बैटा ट्रिक्रमेट्रिक फंक्शन यह बेस दिया हुआ है सिर्फ बेस निकालना है हाइव दिया हुआ है को सब को सब्सक्राइब कितना आएगा बेस बड़ा कितना था वही तो नकालना था हमें ने पता कितना है कैपिटल भी मालने से जो भी है डिवाइड़ वैप्टिनस बिटा को सब्सक्राइब कितना होता है अंडर रूट थ्री बाइटू या वन बाइटू अंडर थ्री बाइटू अब आपने वही जो प्राना लोजिक लगाया था वही तो हमेशा कोश्चन को ऐसे याद रखो भी अगले कोश्चन को फोड़ने के लिए वह कोश्चन आपके काम आएगा यह नहीं एक कोश्चन को वहीं छोड़ दिया तो निकाल लो वही और आंसर बता देना कितना आएगा हाँ जी और बी मतलब यार मैं यह इसे माल लो इस हाइट को माल लो इसको एम मानना है तो बेटा यह आपका एम आजे का माल लो तो कितना आएगा बेटा यह पॉइंट पर है प्रैशन एट ए तो सबसे पहले यहां लिकलो न यहां पर आएगा पी नोट प्लस रो जी एच बन माइनस कर तो बेटा रो जी एच इसकी हाइट तो रूट थ्री बाइटू बिटा कहा नहीं का ता नुमे इसकी वैल्यू दे देगा कुष्ण न कुष्ण है एच बन एच टू की तो कोष्ण बन जाएगा पर उपर ठीक है पर टूटी हुई है वो भी टूटी हुई है नेक्स्ट बेटा पक छोटा सा टूपिक है इस पर लिक्विड प्रैश्रिंड की वज़ा से जैसे यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं किया आपको यह दिखाई दे रहे हैं एक नीचे रहे हैं कि उपर बड़े प्यार से आराम से दिखाई दे रहे होंगे ना बटा दो लिक्विड है एक नीचे और एक क्या बाउंडरी बिल्कुल डिफाइंड है मिक्स तो नहीं हो रहे आपसमें ना यह होते हैं इमिसिबल लिक्विड हाँ आप यह मन्यों देख सकते हो यह को चीज थी वह अक्सपायर होगी उसकी डेट मतलब उसके बाद दो चीज़े जो थी बैटा मिक्स होई होगे बैटा वह आपकी अलग अलग होगी इमिसिबल लिक्विड में जो बाउंडरी होती है वह फिक्स होती है वह आपसमें मिक्सर नहीं होती है ठीक ना दो चीज़ें आराम से दिख रही है तो होता क्या मालों कंटेनर है जैसे मैंने आपको अभी दिखाया का और माल ये िनर जो है यहां तक पड़ा हुआ है यहां तक किसी एक लिक्विड किसी अलग लिक्विड से और उस लिक्विड OR फरकी क्या को यह गहां एकennial डेंसिटी माला यह रो बन है और एक यह रो टू है हु Fire एसकी हाइट माणन कितनी है है हैस्ट है और इसकी हाइट कितनी है इत तू अब औतंप पर नेट प्रैशर कितना अब ऑप पर नेट प्रेशर कितना आएगा एक तो बड़ा पी नूट आएगा ना अटमोस्फेरिक प्रेशर तो है यह हर जगा अब यह भी लिक्विड लगाएगा रो पहले वन के लिए रोवन जी है इसके हाइट कितने है प्लस रोटू जी है सिंपल एड कर देना है आपने लंबी चुड़ कोई बात नहीं है कि सिंपल एड कर देना है ठीक ना कोशन यह है हरका सा इसके जासे बनालते हैं मालो यह तो बोटन पर निकाला था बिटा कि दो लिक्विड है मालो बिटा आप रोवज माल लेके बिटा आठ सो केकड कोंनतर वोटर होगा साइक्णने लिःक्विड होगा द्हेंस्की सब्सक्राइब को मिन से वाथ उपर रहें इसकी बेता है यह लेलो और एक पॉइंट ले लिए यहां पर इंट एक बाइब कि यह अग लेला है मैंने लेली वन मिटर तो पॉइंट अपर नैय प्रेशा निकाल सेखेंगा पॉइंट आ इस केस में क्या करोगे दिखना पी एपर एक तो कॉमन सी बात है अटमोस्फेरिक प्रैशर आएगा पी नोट लिखो प्लस उपरवाल लिक्विट तो बैटा फुल है ना वो तो वैसे का वैसे लेंगा उसका प्रैश्र आजेगा रो वन जी हाइट कितनी है उसकी तू मेटर प्लस निच्चे वाले मेटा रो टू जी तो जी होता है इसकी हाइट कितनी लोगे इस पॉइंट से उपर लिक्विड यह वाला कितना है वन मेटर है ना इसकी बन मेटर ले ले लेगे अब पासकल प्लसरी अटमोस्फेरिक प्रैशर कितना होता है अभी वन यू वन पॉइंटर इंटू फाई पासकल प्लस रोवन कितना दिया हुए रोवन दिया हुए बैटा आठ सू और जी कितना होता है टैन तो 800 आगया और 2 से मल्टिप्लाई कर दिया यह भी पासकल में आगया प्लस रोट कितना है बैटा 1000 और जी कितना होता बेटा 10 तो एक 0 लगा दी और ये बेटा 1 है तो 1 ना आगया इसको add करके बताना कितना आएगा करना फटा फटा add question हो जाएगा ये बन जाएगा आपका इसके 2 0 कट जाएंगी 101 के साथ बेटा 3 0 आजेंगी 2 कट जाएगी ठीक है पलस बेटा 8000 एक सा 3 0 तो ये 16 मन जाएगा 16 और बेटा आगया देगा आपका टैनिक सा 3 0 simply simply आड़ कर 3 0 3 0 3 0 101 में ये 127 आएगा नहीं 26 और ये क्या वंटर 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 की से हमना 12700 तो पास कर लागे क्या साम था ठीक था और अब वही आजगा ना लगवा एक इस देखो छोटा सा फेक्ट है परसादें पास कुलोबेटर मिक्स कर देते हैं वह आपका अच्छे से हो जाएगा वह क्या है परसादें पास कर देक्ट है परसादें पास कर देक्ट है इसके इसांपर यह सकता है है अभी तखाया है बेटा जो मर्जी ले ले ठीक है ना पाने को पर तेल बेटा तैर जाता है हम सकता है कि यह दो लिकुड में ऐसे यहां पर रुके हुए ठैरे इसकी हाइट इसकी हाइट जाद है इसकी हाइट कम है बताओ बारा कौन सा होगा डैंस्टिक इसकी जादा होगी पहला कोशन तो यहीं बराता है कि एक लिकुड यहां पर बिटा इसके बीचों बीच पूरा क्या है वो बांडरी डिफाइन एक यूटूब लिए मैंने उसकंदर दो लिकुड डाल दी एक यहां तक बढ़ा और एक यहां तक और बांडरी बिटा यहां पर इदर दर नहीं जा रहे तो बारी कौन सा होगा कि इसकी जादा होगी इस तने वेट को यह संबाल है ने छोटे वाला तो वह हैवी होगा यह हैवी होगा ना भी आपको समनेदार हो यह हलक है तब ही तो अपर जाएगा तो अब इसकी डेंस्टी बेटा इतनी है जाँ से देखो बटा इसकी डेंस्टी इतनी है और इसकी बेटा जो यह हाइट है यह वाली यह टू मिटर लगा लो और इसकी हाइट बटा कितनी लगा लो थ्री मिटर बस यह दे दिया बताओ दूसरे बार की डेंस्टी कितनी है कि दूसरे वाले की डैंस्टी कितनी है कि कैसे करो कोशिश करके और बाकियों को बता देना कोशिश कैसे करते हैं मैं इंडisches पास को लोगे अब लागे लगा आकर दिखा देते है कि बोटम पर प्रेशर हो जो रहे रहे गा सेमग अ इदर से निकाल लोगाँ को एक्वेट कर रहे से लेवल पर इधर से अगर यह लिक्विड है इधर से बिटा प्रैसर कितना आएगा इस वाले का मालो बेटा रोवन जी एच वन और इधर बेटा रोटू जी क्योंकि यह आप कैसे उसने बनाया और निचे तो सेम आएगा तो बेटा यह डैंस्टी मुझे नहीं पता लेकिन कि जीग रहल हुआ है और एक टू बेटा थ्री मीटर है और यह विरू हजार है थाउजन और जी बहुता है और आट बनार नोग्ध टू दिया हुए तो टैंस अमर गया ठीक नऊ तो रोटू कितना ज़एगा ब्रका कि यह चीटिए बैम कितना आएगा कि अधा रशान कि दो जारे को तीन दोस्तों बांट दो बेटा 666 लगबग अप्रोक्रिमेट करके देख लो बेटा कितना है यह कंसेप्ट क्लियर हो गया ना तो मैंने क्या बताया था खमी आएगी ना यह उपर चला गया उपर दकेलने के लिए हैवी हों जाएगी ने सैड तो वह पहले पहले ही बता दिया था ठीक ना देखो यहां पर हमने लिकुड जैसे डाला ठीक ना इसको इतने जादे लिकुड को कम लिकुड बैलंस कर रहे है यह हुआ ना क्योंकि तो शेप स्मेट्रिक जा रही है लेकिन यह लिकुड जा रहा दिख रहे है यह कम दिख रहे है और बैलस तो तभी होगा जब बेटा दोनों का यह लगा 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 लें फोर्स लगा बेटा सेम हो ठी इसको चीज तेया रगे बैट उसकी डैसी इस टीज चाम हो गी ठीक ना अब नेक्स्ट वे टोपिक आता है आरखेमीड प्रिंसीपल वो देख जथे हैं आइ थिंक यह हो गया वह बैटा थे करना कि आरके मुड़ी प्रिंसिपल क्या कहता है आरके मुड़ी प्रिंसिपल कि इसको द्यान से देख लो यह कहता है कि अगर आपके पास कंटेनर है और यह किसी लिकूर का बढ़ा हुआ है इसके अंदर आपने के बोड़ी डाल दी कोई भी बोड़ी इमर्स्ट कर दी ठीक है ना शेप जैसे मर्जी ले सकते हूं माल बढ़ा यह बोड़ी आपने इसकंदर कोई भी डाल दी वोटर की डैंस्टी लेकूर की डैंस्टी बढ़ा क्या माल लो रो माल लो जरूरी नहीं कि वोटर हो इसकी डैंस्टी कुछ अलग हो जाएगी कि कहना यहां इसकी रोवन मालो इसकी रोव मालो नहीं इसकी रोव मालो अब डूबा नहीं है मालो यहां पर फ्लोट फ्लोट करेगा तो उपर चला जाएका तो बीच में ने रसी से यहां जैसा मर्जी कर ठेका ना कोची दूबने वाले तो उसको अपर बांद लटकाया हुआ ठीक ना चलो देखते हैं क्या है अब इसके प्रूंकुल सी फोर्स लग रही है अगर सब से पहले पर्लेटा मैं प्रैशर की बात करूं इसके प्रैशर की बात क्योंकि जो एमजी था हमने प्रैशर में कंसीडर कर लिया था अगर आपको याद हो वो केस जब प्रैशर की एक्वेशन ड्रो की थी तो उसके अंदर हमने एमजी कंसीडर कर लिया था एक प्रैशर बेटा उपर से लगेगा और है उपर वाली हाइट के cr एक और निचे वाली हाइट को परेटक्या मांजना है यह इल मांजने लो यह अब जो अपर सरicker प्रैशर लगा वह कह रगा और से वह प्रेश्च को फीवन मांजनो и यह वह कितना हैगा वो कितना आएगा प्रैसर क्या था था भी जिएच हम लिक बुड़ लिक बुड़ की बात कर लेते हैं चलो वो ले ना भी ले लो पी नोट प्लस रो नहीं बाहर दा लेगा रो तो लिक बुड़ फ्रैसर लगाएगा ना तो यह आगया नीचे से प्रैसर अपवर भी तो लग पींगए गाना उसको नृ। यमालो कि टूं रोंड़ इतना अबब को फॉर ध्रमवां चलुष को पर हो दो मैंने देख लिय। यह यहां जाएगा बीटा स्क्राइब रो दो है तो थे वक्यान संग्ना है ल Hey चलो सasis pent-, पर प्रे टोंड़ कर जाएंगा इस पॉइंट पर प्रेस्टर पर प्रेसर कितना होगा मैं इस-पॉइंट पूछ रेता है आप से चलो छोड़ो उसको और तो ऑल्युन लेकर सेंद आ मिधिन पर लो न रो जी एचपलस ल्योग हो दू यहास पर यह जाएता है प्रैशर है तो क्या लगाएगा फोर्स लगाएगा कि लगाएगा प्रैशर है तो क्या लगाएगा फोर्स लगाएगा तो पहले प्रैशर ने कितनी फोर्स लगाई बेटा फोर्स होती है प्रैशर इंटू एरिया एरिया बेटा मैंने यह एरे कितना माल लिया बोडी का यह म पी नोट प्लस रो जी एच के साथ ए लिख दिया और बिटा एफ टू कितनी आएगी पी टू इन्टू एरिया अब एरिया मैंने बोडी ऐसे लिए सिमेट्रिकल शेव में ठीक ना समझ जाना यह आ जागा पी नोट प्लस रो जी एच प्लस साथ में एरिया लगा दो एक उपर से फोर्स लग रही है कि निचे से लग रही है एक उपर से लग रही है कि प्रैशर कहां ज्यादा है मुझे बताओ निचे को उपर निचे ज्यादा प्रैशर तो निचे वली फोर्स ज्यादा होगी उपर की तरफ तो जो नेट अपवर्ड फोर्स लग रही है किसने लगाई है लिक्विड की बात कर रहा हूं मैं लिक्विड में कितनी अपवर्ड फोर्स लगा लिक्विड कितनी लगेगी क्या कर सकते हो एफटू मैनस एफवन एफटू बेटा कितनी है यह वाल है अब मैंना एक को अंदर मल्टिप्लाइ कर दूं साथ साथ यह एक स्टाफ फालतों करें इस एक को अंदर मल्टिप्लाइब तो करना है ना करूंगा मैं तो पी नोट एए यहां लिख दिया प्लस रोजी है एच प्लस एल साथ में बेटा एया माइनस कौन सी करनी है मैं थोड़ा सा ठीक रखो पना तब तो फिजिक्स सिख हो गए पी नोट एए प्लस रोजी है इसको सिंप्लिफाई करना क्या बचेगा काफी कुछ बेटा काट फिट जाएगा करना एक बार सारे सिंप्लिफाई से पी नोट एए प्लस इसको बड़ा अंदर भी कर सकते हो यह बन जाएगा ह एच ए प्लस रोजी एल ए माइनस पी नोट ए माइनस रोजी एच ए यह कट गया यह कट गया है क्या बचा रोजी एल एक रोजी है यह बज़ाए पड़ा सबका यह फोर्स है जो लिक्वड ने कहां लगाए बटा अपवर्ड लगाई बोड़ी लिकवड में डालो गे तो लिकवड अपवर्ड फोर्स लगाई इतनी अब यहां पर ध्यान देने में बात है ए और अब एलक को मिलाकर क्या बनेगा वोल्यूमग को है अगर है अगर यह सिम्टर है आपका और इसका एरिया η और यह माल लो यह में अगर क्प्र्वेंट कि तना ए अ परवालолी कितना है और हाय्ट किन में इसकी पितल इसका वोल्यूम होता है यह बन गया है रोजी यह रोड एंस्टी किसकी है लिक्विड की देख कांसे कांशिफ्ट होगे और वी क्या है वोल्यूम डैंस्टी इंटू वोल्यूम क्या आता है मास आता है स मास Bean यहिं क्यों की वोग्स करें यह है जैना डैंस्टी ना वालिंक्यों करेंगे तो बेटा अगर आप उस जगह में जाओगे उतना ही पानी किया होगा न यह जितना वोल्यूम आपका होगा अगर आप उसमें जा रहे हो किसी पानी में उतना ही पानी डिस्प्लेस करोगे ना जितना वोली हूं आपके मास्ट पर डिपैंड है नहीं करते हैं क्योंकि मैं आपके इसांपल देता हूं मालो बेटा एक जैसे इसके पानी बढ़ा मालो एक ऐसी बोल है जो खाली अंदर से खाली अंदर से ठीक होलो है उसको पानी में डालोगे वो भी उतना ही डिस्प्लेस करेगी बोडर को और ऐसी लोही के लिए लो बरी हुई अंदर से इसके मासक पर ऐसका इसका वोलिम इतना है वह इंपरेंट है यह जो यह बोलिम तो बेहों ऐसका है बोडी का लेकिन जितना यह बह loop कुप को निकाल कर यहां लोहे का कोई बॉक्स या कोई वूडन का बॉक्स फिट किया हुआ है तो कितना निकालोगे जितने इसकी शेप है उतना ही वोलिम आपको निकालना पड़ेगा न यानि कि यह जो बना न डैंस्टी इंटू वोलिम यह बना मास्क और यह मास्क इसका है बेटा यह मास बेटा लिक्विड का है जो डिस्प्लेस हुआ है जो डिस्प्लेस हुआ है तो यह जो नेट अपवर्ड फोर्स आई वो किसके को लाई वेट ओफ देखो यह तो था मास लिक्विड का साथ में जी तो वेट ओफ लिक्विड आ गया जितना लिक्विड का वेट बेटा डिस्प्लेस होगा उतनी ही बायोंसी फोर्स लगेगी उतनी ही बायोंसी फोर्स लगेगी अब बायोंसी फोर्स क्याता है वोई बता देते हैं इतना हो गया बैटा अब बताओ यह जो फॉर्स आई ने बैटा यह फॉर्स आई जो लिक्विड ने लगवाई ठीक है न इसको क्या बहुते है बैटा बायोंट फॉर्स समझ में आए बैटा तो एक वर्ड लिख सकते हो बैटा बैटा लिखना बैटा लिखना बैटा फॉर्स क्या होती है बैटा फॉर्स ठीक है न इसको दो तरी को सम सकते हो एक तो बैटा यह लिख लो प्रश करणा बैटा बैटा फॉर्स क्या प्रशना बैटा दो तो बैटा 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 फॉर्स यहां पर यह लेख लो इसी के अंदर दूसरी डैफिनिक्श लिख सकते हो अपवर्ड थ्रस्ट अपवर्ड थ्रस्ट अपवर्ड थ्रस्ट अग्जर्टिट बाए लिक्विड वन बोडी इमर्ज़ आपरेंट वेट इतना आएका बेटा इमर्ज़ लगा लो जो भी अब बताना रियल वेट और आपरेंट वेट में फर्क आएगा कि नहीं आएगा पामी उपर फोर्स लगाएगा ना तो जो आपरेंट वेट है वो कितना आएगा अपरेंट वेट आएगा बेटा लिक्विड का वेट मैंनस अ आपरेंट वेट मैंनस एमजी लिक्विड का वेट यो सुरी बोडी का वेट नीचे एक्ट कर रहा है और एक अपरवड फोर्स लगा दी एपरेंट वेट यह आएगा इसको डब्लिव डैश कहलो तो डब्लिव मैनस सर अगर एक बार्टी के अंदर पाणी बरा हुआ है और उसका करेंगे वेट आप सबने किया हुए ना यहां पर आप देख सकते हो जो देखना चाहिए हां तो इसको ऐसे रख लेते हैं थोड़ा सब्सक्राइब देख पाओ एक में इसे में थोड़ा से दिक्कत है यह रीडिंग बहुत जल्दी दिखा लेता है इसका है बेटा 5.75 नोट कर सकते हैं फाइप वेंट लिख लो बेटा अब्सरवेशन हैं हमारी इतना इसका वेट है कोशन यह है अगर मैं अपने हाथ इसके अंदर डालू नीचे टच नहीं करना बड़ाओ यह वेट बड़ेगा कम होगा के सेम रहेगा हाँ ये तुक कर देंगे तच्छने करना निच्छे जसात में डालना है भडेगा बेट junior मैंने लिपडेगा जटना हहु मैंने लिपडाइब करना और आपने बताना है वेटा बड़ेगा या नहीं भड़ेगा स bevor case इतंसरा सोच और मनमें बढ़ेगा आप कहरें बढ़ेगा आप बेटा नहीं बढ़ेगा जब देखते हैं साहब हाद रीडिंग आप नोट कर ली ना देखना और मैंने निच्छे टच नहीं किया शिक्स पॉइंट डवल फाइव यह देख लो नोट कर लो भाई यह क्या हुआ अब बेटा क्या आया शिक्स पॉइंट कितना था बेटा शिक्स यह बेटा बड़ा कैसे मैंने जट अच्छे नहीं किया अब जाहां सुनना एक तो बेटा यहां समझेल न्यूटन का थड़ला एक्शन एंडर रियक्शन हुआ क्या वैस्तों बेटा गड़ता था ठीक है ना अब जाहां से देखो जैसे ही मैंने अपने हाथ लिक्वड के अंदर डाले तो बाइंसी फोर्स लगी अपवर्ड लगेगी अपवर्ड अब वो जो बाइंसी फ़र अपवर्ड लगाई लिक्वड ने तो उसका action reaction भी तो होगा ना तो मेरे हाथ ने लिकवड़ी को पर भी लगाई होगी बेटा और जो मेरे हाथ ने लगाई लिकवड़ी को पर वो नीचे किसके उपर जागा गरी वेट मशीन के उपर डाउनवर्ड थी तो जितनी बायोंसी फोर्स आप यहां पर निकाल सकते हैं बायोंसी फोर्स कितनी होगी समझ के बाद को action का reaction मिला और reaction क्या गया नीचे तो न्यूटन का थाड़ लाग यहां से आप देख सकते हो ठीक है न और एक question है इसको ना question form लिख लो कैसे लिखना है इसका वे इन डबल्यू है और liquid है कितना मिटा डबल्यू बन और यह वेड़ मिशीन है आपकी इसके उपर जो reading आएगी न तो reading कितनी आएगी वेड़ मिशीन को पर वेड़ मिशीन कितनी reading नोट करेगी डबल्यू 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 प्लस डबल्यू पहला option यह है मिटा second है यह और नेक्स लिख सकते हैं यह एक्मेंट यह एक्मेंट वेटा यह किमेंट M जी और M क्या है Mass of Displaced Liquid Fourth है आपका Third option आएगा बैयोंसी फोर्स एड होगी न बैयोंसी फोर्स ही एड होगी बेटा उसका वजन कितना था उससे फर्क नहीं पड़ेगा जैसे यह है अब आपके साथ से यह बहुत है वी ठीक है न इसका अलग से अगर मैं वेट करूं यहां पर नोट करना विटा कितना आएगा यह आपकी आपके फिल्टे में बैठी हुए है ना ठीक है तो चार कि लोगा है विटा ठीक है न और यह लिकूड कितने का पहले भी किया हो था वेट इसका 5.70 असपा सारा थोड़ा बोध एर आजाएगा अब इसको इसके अंदर डालेंगे इसको को उठाएगा एक मिट बाए इसको ओन करना ने क्यासे ए इसको यहां रखो रख दो रख दो और इसको इसके अंदर डाल दिया आए बाई एक बार सी आने दो कि एक मिटे यह मशीन चेंज करने पड़ेगी रखना कितना अब 6.25 सिक्स पॉइंट है अच्छनी कर रहा है निच्छे नहीं पहले बड़ा लगता है पहले बड़ा चेंज था अब देख लिया है क्या आपने उबज़र किया इसका वेट अपने कितना था चार केजी था त नो क्या सपसाम चाहिए उस साफ नहीं आ रहा है तो बेटा रीडिंग में वही आएगा एक तो बेटा लिकुड का वेट प्लस बाइंची फोर्स निखालो बटा सब्ट्रेक्ट करके जो फातो वेट आया वो बाइँं ऑसी कि वहसी तो उसी तोलहें तो वो सब्टरेक्ट कर्लो bound हुआं भुए पहले तो आप वेट निकालना कितना आएगा मालो इसी इसी रिडिंग में माल लो अगर अगर सब्ट्रेक्ट करण आएगा यह असान करने के लिए तो यह आजाएगा अप्रोक्सिमेटर वन केजी और वन केजी देट मास आया ना डिस्प्लेस लिक्विड का उसे साफ से तो भाइं उसी फोर्स कितनी आएगी बेटा मास इंटू जी तो टैन न्यूटन कर देना मास इंटू जी एक मिटर यह आपका मास है वैसे समधार बच्ची हो एम है मास आएगा ना केजी में वो तो बिटा मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा ठीक न कल इसी को आगे ले जाएंगे बिटा और भी मास के आती है वो मेशीन के अंदर सैटिंग के उती है टैन से डिवाइड करने वाली पहले बता रखा था मेजर तो क्या करती है वेट बताती क्या है मास अंदर फंक्शन ऐसे किये होते हैं अब बेटा जिसका 40 kg वेट है उसको 400 बता देगा तो बेटा उसको टैग नहीं ही होती है टैन से डिवाइड करके वह आप क्या बताती है मास तो ठीक है आज के जा सकते हूं